तो यहाँ पे देखिए z conjugate equal I into z square plus real part of z है दिया हुआ, राइट। आपको यहाँ से z का वैल्यू मालूम करना है और जो z का वैल्यू आएगा उसको यहाँ पे पुट करके उसका मॉडुलस का स्क्वायर करना है और उसको ऐड करने पे कितना आएगा यहाँ ऑप्शन चूज करना है, राइट। तो सबसे पहले z कंजुगेट, z कंजुगेट का मतलब क्या हुआ, x minus I y, z square, z square का मतलब क्या हुआ, x प्लस आई वाई का होल स्क्वायर, और रियल z कंजुगेट का मतलब क्या हुआ, x, क्योंकि z का रियल पार्ट भी x होता है और z कंजुगेट का भी रियल पार्ट x होता है, राइट। अब इसके बाद x minus I y I into a plus b का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर, इसका स्क्वायर करोगे तो माइनस वाई स्क्वायर आएगा, i into two x y plus क्या x, राइट। अब यहाँ से x माइनस आई वाई बोले तो क्या, i x square minus y square plus x, और आई स्क्वायर माइनस हो जाता है तो minus two x y, minus two x y, ठीक है। अब क्या करना होगा, रियल पार्ट को रियल से कंपेयर कर दो और इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी से कंपेयर कर दो। थैंक यू। तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा, real part minus two x y is equal to x, एक तरफ लाकर एक्स कॉमन लोगे तो minus two y minus one is equal to zero. तो इस तरह से आपके पास एक्स का वैल्यू मिल जाएगा जीरो और वाई का वैल्यू मिल जाएगा माइनस वन बाई क्या टू। वो जो है रियल पार्ट को रियल से इक्वल करने पे मिला। अब ये दोनों एक्स और वाई के लिए हम लोग जब इमेजिनरी पार्ट को इक्वल करेंगे तो वहाँ से एक्स और वाई मालूम करेंगे। थोड़ा सा पेशेंस और गिद्ध की तरह अपनी आँखें, बगुले की तरह अपनी आँखें जमा करके रखो, है ना, दुश्मन पे, ताकि मौका आए उसको कत्ल कर दो, ठीक है, ध्यान रखो यहाँ पे। तो इमेजिनरी पार्ट क्या हो गया, minus y equal to, imaginary part minus y equal to x square minus y square और क्या है बच्चों, प्लस एक्स, क्या है, प्लस एक्स, चलो प्लस एक्स है, राइट। अब यहाँ शुरू करो, जब क्या होगा, जब x ज़ीरो होगा तो y क्या आएगा वो देख लेते हैं। तो जब x ज़ीरो होगा तो y क्या आएगा वो देखते हैं। जो x को ज़ीरो किया तो minus y equal to a zero हो गया, माइनस वाई स्क्वायर ए ज़ीरो, तो मिल गया minus y plus y square equal to zero. Y common ले लो तो minus one plus y equal to क्या, ज़ीरो। Y का दो वैल्यू आया, ज़ीरो और क्या वन, यानी यहाँ से दो कॉम्प्लेक्स नंबर मिला, कौन कौन, एक ज़ीरो प्लस ज़ीरो आई और एक ज़ीरो प्लस वन आई, ये दो कॉम्प्लेक्स नंबर मिल गए, राइट। अब क्या करते हैं, जब y का value minus one by two है, जब y का वैल्यू क्या है माइनस वन बाई टू है, उस समय बात करेंगे y का value minus one by two, second when y is equal to minus one by two, तो यहाँ पे क्या पुट होगा, minus minus one by two, this is equal to x square minus minus one by two का होल स्क्वायर और इसके बाद प्लस एक्स, राइट। अब यहाँ से लिखोगे one by two equal to x square, ये वन बाई फोर तो minus one by four plus x. इसमें हर साल की बात इस साल भी फोर एलसीएम ले लो, four x square minus one plus four x होगा and this is equal to one by two, two two जा फोर कैंसिल, टू को क्रॉस कर लो, टू इक्वल टू क्या आ गया four x square minus one plus four x, है ना। कैलकुलेशन पे ध्यान देना, नहीं तो फिर हरे रामा हरे कृष्णा हो जाएगा, है ना, सब चौपट, ऐसा मिल जाएगा। अब यहाँ पे मिल गया four x square plus six x minus two x minus three equal to zero. आप यहाँ पे एक्स लिखो, यहाँ पे क्या लिखना है एक्स, तो क्या आ जाएगा माइनस टू एक्स। अब यहाँ पे टू एक्स कॉमन लो, x plus three minus one common लो, तो मिल जाएगा टू एक्स प्लस थ्री। पूरे में कॉमन ले लो टू एक्स प्लस थ्री को, तो बच जाएगा two x minus one equal to zero. और यहाँ से तुम्हारे पास एक्स का फिर दो वैल्यू कौन कौन, माइनस थ्री बाई टू और क्या वन बाई टू। अब एक्स का वैल्यू मिल गया, उस समय बाई क्या लिए थे तुम माइनस वन बाई टू, तो दो कॉम्प्लेक्स नंबर और तुम्हें मिला कौन कौन, minus three by two minus one by two i, क्योंकि बाई तो इतना था। फिर क्या मिला वन बाई टू, और उस समय y कितना है माइनस वन बाई टू, तो minus one by two i. यही वो चार कॉम्प्लेक्स नंबर हैं, ये ध्यान रखना है। अब आइए बैक टू पवेलियन क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कर रहा है कि जो एस में जो चार कॉम्प्लेक्स नंबर अभी अभी निकाला आपने, जो चार कॉम्प्लेक्स नंबर आपने निकाला वन टू थ्री और फोर, यही एस का एलिमेंट हो गया है। क्या हो गया, एस का एलिमेंट हो गया। तो इस एस में इस एस में जो है सेट एस में चार एलिमेंट आए, तो वो जेड जो है वो उसी एस का एलिमेंट है जो कि यहां पे डालेंगे, और सिग्मा का मतलब प्लस देंगे। तो शुरू कीजिए, मॉडुलस निकालिए उसका, क्या निकालिए, मॉडुलस। तो इसका मॉडुलस क्या आ जाएगा, इसका मॉडुलस आ जाएगा जीरो, इसका मॉडुलस आ जाएगा वन, इसका मॉडुलस क्या आएगा नौ बटा चार और प्लस वन बाई फोर यानी ten by four, ten by four, right. और इसका क्या आएगा one by four plus one by four यानी टू बाई फोर। अच्छा, इसका रूट भी तो रहेगा क्योंकि मॉड में तो रूट भी होता है, तो इसका रूट वैसे ही वन बाई फोर जो आ रहा है उसका भी क्या रह जाएगा रूट, ठीक है। ए मिल गया मॉडुलस। अब करा उस मॉडुलस के स्क्वायर का सम निकालना है, यानी सिग्मा मॉड ऑफ जेड का स्क्वायर निकालना है। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा जीरो, इसका स्क्वायर करेंगे तो वन, इसका स्क्वायर करेंगे तो टेन बाई फोर और इसका स्क्वायर करेंगे तो वन बाई फोर। सोल्व करने में क्या आ गया फोर एलसीएम, तो मिल जाएगा चार प्लस दस प्लस एक यानी क्या पंद्रह बटा चार, ऐसा आ गया है ना। हम क्वेश्चन को एक बार फिर से ध्यान देते हैं। हमारा क्वेश्चन क्या है, जेड जो है वो एस का एलिमेंट है और मॉडुलस ऑफ जेड निकालना है, तो मॉडुलस ऑफ जेड का स्क्वायर निकालना है। तो जेड जो हमारा आया है, जेड जो हमारा आया है वो जीरो प्लस जीरो आई आया है, और जेड जो आया है जीरो प्लस वन आई आया है, और जेड जो आया है वो minus three by two minus one by two आया है, माइनस थ्री बाई टू और माइनस वन बाई टू, ठीक है, minus three by two minus one by two I. और एक क्या आया है जी, और एक आया है वन बाई टू, एक्स का मान वन बाई टू और बाई उस समय क्या है माइनस वन बाई टू, तो one by two minus one by two, one by two minus one by two I आया है। क्वेश्चन में क्या करा है, समेशन मॉड जेड का स्क्वायर। तो पहले हम लोगों ने क्या निकाला, जीरो प्लस जीरो आई का मॉड जेड और उसका स्क्वायर, फिर जीरो प्लस वन आई का मॉड जेड फिर उसका स्क्वायर, फिर minus three by two minus one by two I का मॉड जो आएगा उसका स्क्वायर, और फिर minus one by two sorry plus one by two minus one by two I का मॉड का क्या स्क्वायर।
इसका मॉडुलस जीरो, इसका वन तो वन का स्क्वायर वन, इसका मॉड क्या आएगा? Under root nine by four plus one by four, इसका हमने क्या कर दिया? स्क्वायर कर दिया। इसका क्या आएगा? वन बाई फोर एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, इसका भी वन बाई फोर, और इसका हमने क्या कर दिया? स्क्वायर कर दिया, राइट। अब क्या मिल रहा है यहां से? One plus ten by four का स्क्वायर, यानी क्या मिल गया? टेन बाई फोर, और यहां पे टू बाई फोर का होल स्क्वायर, यानी बोले तो कितना? टू बाई फोर का होल स्क्वायर क्या हो गया? चार बटा क्या? सोलह, यानी आप यहां पे आप चार बटा क्या? सोलह, तो सोलह यहां पे क्या हो जाएगा? एलसीएम, यानी इसका एक ध्यान से एक बार फिर से कैलकुलेशन पे थोड़ा ध्यान देना है। स्क्वायर से रूट कैंसिल हो गया तो क्या बच गया? टू बाई फोर, यहां क्या बच गया? टू बाई फोर, फोर तुम एलसीएम ले लोगे तो यहां मिल गया four plus ten plus two, यानी कितना? चौदह और दो सोलह, सोलह बटा चार, यानी क्या आ गया? चार आ गया। देखते हैं तो फोर यहां पे जो है आपका जो था वो टू होनी चाहिए थी, तो दो क्या आ गया? सोलह बटा चार इक्वल टू क्या? फोर। तो फोर हमारा जो है वो राइट आंसर होना चाहिए। आप देखो four is the correct option, option D is क्या? करेक्ट। आप क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हो, आए बात समझ में। अगर आपका कैलकुलेशन अच्छा है, कॉन्सेप्ट अच्छा है, तो आप आराम से रिजल्ट दे सकते हो यार। मैं कल से ही तुम लोग को पढ़ा रहा हूं कॉम्प्लेक्स नंबर, और कॉम्प्लेक्स नंबर में तुमने थ्योरेटिकल पार्ट को भी देखा प्रॉब्लम बनाने के दरमियान, और बहुत सारे क्वेश्चंस को भी तुम देख रहे हो। क्वेश्चन हार्ड नहीं है यार, एकदम मान लो सारा क्वेश्चन क्या है? प्योरली रियल, प्योरली इमेजिनरी पे आधारित है, मॉडुलस पे आधारित है, आर्गुमेंट पे आधारित है, कोई भी ज्यादा इफ वर्ड क्वेश्चन में नहीं है।